बिसमिल्लाइरामानि रहीम, असलाम लेकूं आज हम लोग study करने जा रहे हैं endocrineology, endocrineology आप लोगों का most important chapter है, endocrineology पे हम मुक्तलिफ किसम के endocrine system से related topics को study करेंगे, जो सबसे पहले हम जानते हैं, endocrineology क्या चीज़ है, जिस तरह हमने पहले nervous system पढ़ा, इसी तरह हम endocrine system पढ है, today our topic is endocrineology, endocrineology क्या है, जैसे हमने previous lectures में study किया था, कि biology, biology means, bio means life and logic means study, तो यहाँ पे भी लोगी का word study ही को जाहिर कर रहा है, जबके endocrine, endocrine जाहिर करता है, endocrine system को, endocrine glands को, endocrine system से related मुक्तलिफ किसम के phenomenon को, इसलिए हम endocrineology को define कर सकते हैं, endocrineology is a branch of biology and medicine dealing with the endocrine system, its disease and its specific secretions known as hormones, endocrineology एक ऐसी branch of biology and medicine की, जो के इसमें हम study कर सकते हैं endocrine system को, उसके disease को and specific secretions जो endocrine system में release हो रही है, जिनका हम hormones का नाम देते हैं, हार्मों के बारे में हम endocrineology में study कर सकते हैं, ऐसी biology and medical sciences की branch, जिसके नाम endocrine system के बारे में, उसकी disease के बारे में, उसकी secretions के बारे में specific, जिनका हम हार्मों के रहे हैं, के study करते हैं, उस branch को, हम endocrineology के बारे में पढ़ते हैं, जिसके नाम endocrine system के बारे में पढ़ते हैं, short अगर हम बोले तो endocrineology is a study of endocrine system, अगर हम इसकी detail में जाते हैं, या हम प्रिविस अपना लेचर नर्विस सिस्टम के अपर किया है, तो हम लोगों को पता है कि नर्विस सिस्टम हमारी बोडी को regulate कर रहे हैं, डिफ्रेंट अक्टिविटीज को, अलब फिजियोलोजिकल अक्टिविटीज आ रेगुलेटीज करता है एक्टिविटीज बलके एंडोक्राइन सिस्टम भी उसकी help कर रहा होता है, तो इट्स में आल्दा बाइलोजिकल अक्टिविटीज आ रेगुलेटीज बाइट टू सिस्टम इना बोडी, हमारी बोडी में दो सिस्टम ऐसे हैं, जो के रेगुलेट कर रहे होता हैं, फिजियोलोजिकली अक्टिविटीज नमबर वन नर्विस सिस्टम जिसके बारे में हम पहले स्टेडी कर चुके हैं, एंडोक्राइन सिस्टम, नर्विस सिस्टम एंडोक्राइन सिस्टम मिलकर जो हैं हमारी बोडी के मुखले फिजियोलोजिकल अक्टिविटीज को कि अगर हम डिफ्रेंट करें नर्विस सीस्टम एंड हैं एककर आगर करें तो यह कह सकते हैं कि देर्भी से स्टम एक्ट थो देटिकल इंपल्सेस यह अगर नियौ ट्रांस्मिटर्स कास्ट मसल्स कंट्रक्शन और शीपरेश अगर कुसे बाइब वर्क इसे लिए किस तरह यह दोनों काम कर रहे हैं अगर इंको कंपेर करें तो nervous system काम करता है electrical impulses को generate करका electrical signals send करता है electronic signals receive करता है और फिर उसी हिसाफ से पेगमात भीछता है दूसरे और जाज ताहिए कि आप यह काम करें रहले और उसके हाल कर रहा है तो है ओर बैसिक और फंक्शनल योनेट के तरू पर काम कर रहिए होती हैं प्रक्ते मयशतें kaip स्बाशारिष कांद कर दो समीडर व्यूर्श प्रफेर करने के दिजुक्षामयma इंडोप्राइट इंपल्स नर्वी सिस्टम में एहम किदार अधा कर रही होती हैं जो कि पेगामात लेके भी आती हैं और मुख्लिफ और अर्गन्स तक हिदायात देती हैं ले जाकर आपने यह काम करना है इस मसल्स कंट्रक्शन किस टाइब की होगी या सिक्रेशन किस टाइ स्ट्रक्शंट्र कर रही थी अफृपिया पर और मैसेंजर कर रही आर्पम अचाज्चन को अध्य हो मौन यह क्रीट में तो और फाइस ट्रोड़ मेसींजर्स और मौन्स नेट इन फ्लोट संस्ट ग्रोथ डिवेल्पमेंट अन मेटाबोलिक अक्टिविटी इस तहां काम करें ते इस अनुद इसके बावा नवी सिस्टम को हम रिप्रेंशियेट करें एलॉकराइज सिस्टम से इफ्ट ऑफ फफ ता शौर डूरेशन मेरा इन सेकेंट अ वह सकते हैं या फिर बहुत महदूद लोकलाइज मिन के ज्ञादा वसी नहीं है बहुत महदूद पर माने का इसका इफट होता है जब कि अगर हम एंडोक्राइन सिस्टम को देखते हैं तो एक्शन अप एंडोक्राइन सिस्टम इसमेड इनमीर्ट और वर्ष वीकली और जनर अखरो हुए तो आजिकर करें लिए तो मुसलसल हो रही होती है मुसलसल हो रही होती है मुसलसल चलने माला लॉइन ऐफ्ट है लिएजेट और इसमेड़ प्रदों आइजेट खाल आव होता है कि अगर हम हाईट बढ़ना का अधियर bereits 75 सरी यह स्टार्ट होता है और भी अध इसके लावा भी रिलीज हो रही है लेकिन वह आइसा इस इस प्रस होना शुरू हो जाती है जैसे वक्त आगे के तरफ जाता है लेकिन दूसरी ग्रॉथ से एक्टिविटीज फिर भी चल रही होती है इसमनी लॉंग लास्टिंग एफेक्ट दे रहा है एंड़ोप्राइन सिस इसमन का दूरेशन शॉर्ट है अब नर्वे सिस्टेम में जैसे इंपल्स आपके बने ब्रेंड ने जो है दायत भेजिए किसी भी और गन तब के वह पर्फॉर्मेंस दे जैन वह थोड़ी दर के लिए पर्फॉर्मेंस दे कोई और नर्व इंपल्स की जगा ले लेगी इस पर और स्पेयर से जाधा जर्णलाइस डिफेक्ट रखता है देखते ने डी टेल गया है और लोजी कर ने रोजी में बैसिक हम स्टडी कर रहे होते हैं तो बारे में तो बट इस एंडोक्राइं सिस्टेम एक्ट सुर्दा केमिकल मेसेंजर शॉर्मोंस डेट इनफ्लोरीश system एक्ट उल्दा chemical messenger किस तरह हमल कर रहा होता कीमिकल messenger means यहाँ पर chemical messages वहर्पेंट्स रखतें उन chemical messenger को हार्मॉन किहते हैं हार्मोन को यह खर किय utilizing growth पनेटिवेल्प्मेट एंड मिटाबॉलिक एक्टिविटीम्ट पर सोस्य होति है टार Stay by a इसके लावा हम अगर इसे एक और तरीके से डिफाइन करना चाहें तो हम यह कह सकते हैं अगर इस तरह करती है होर्मोन और डारेक्टली उसे रिलीज कर देती हैं बलड इस तरह करता हैं अब डारेक्टली ओपनी हर्मोन को डारेक्टली किया जा सकए नैक्स संटर्ज में लिकहा अग्नस नोटskाराइन की बहात है तो उसके अंदे act लाइटस você इंडोक्राइन ग्लेंड and exocrine gland का बिदेख बताती हूं ठोटे मैं लेकिन इससे पहले आप यह जान लें कि एंडोक्राइन system डज नोट इंक्लूड exocrine glands like saliva glands and sweet gland and gland within the GIT इस तरह के secretion exocrine glands से खारच हो रही है यह बन रही है वह एंडोक्राइन system के अंदर नहीं आती एंडोक्राइन system में हम study करते हैं एंडोक्राइन ग्लेंड से रिलेटीड अब differentiate क्या है exocrine and endocrine के अंदर लेकिन हम इससे पहले हैं यह point no down कर लेते हैं कि के the system is the collection of glands that she create hormones directly into the blood steam directly into the blood steam release कर देते हैं hormones को to regulate the body the endocrine system does not include exocrine gland endocrine system exocrine gland को अपने अंदर यानिके अपने functions के अंदर नहीं कर रहा हो था एंडोक्राइन system के अंदर एक्जोक्राइन ग्लेंड नहीं आते एंडोक्राइन ग्लेंड से नाम ही इसका एंडोक्राइन system है तो दिफरेंट शीट क्या है exocrine में एंडोक्राइन ग्लेंड में नहीं में एकफ़ार के उसे नहीं एक्जोक्राइन ग्लेंड हुमारे बोडी के अंदर दो थैशाने ग्लेंड होते हैं एक्जोक्राइन ग्लेंड यहिंड एक्जोक्राइन ग्लेंड क्या हैं मैंटेन कॉंट्रेक्ट विद बॉडी सर्फेस बाए ड़क्ट वो जो सिक्रेशन्स रिलीज कर रहे होते हैं सर्फेस बॉडी की तरफ वो ड़क्ट से आपके सर्फेस के उपर रिलीज हो रही होती है एक्पःली ट्यूब्स डेट डारेक्ट सिक्रेशन्स तुदा सर्फेस इस तरहां पसीने का आना हम थर्फेस के उपर आ होता है पसीने टीयर्स ग्लेंड्स त्यूर्ग आसू आप देखते हैं बाहर देख सकते हैं आपके सर्फेस पर जिल्द के अपर खुत्वाइब बनसे तो एक्सोथ होतों इस तहां चीज़ उसका ऐस ऐस सब्सक्राइब कोन्तेक्ट विदर बोडी सर्फेस और अग्स चाहिक हो अन्रोग होगे एंडोर मिन्स मतलब होता है इंसाइड और और एग्जो जैसे बैरुनिस कुछ जाहिर कर रहा होता है एंडोप्राइंग लेंज के डॉंट हैव कॉन्टेक्ट बॉजी सर्फेस और केवेटीज विच लीड तुदा आउटसाइड है उस तरह का जिसा बैरुनी तोर पे जो सिक्रेशन होती हैं उनसे रिलेट नहीं कर रह सिक्रेशन को सिक्रेट हार्मोस डारेक्ली इंटो दा बलड एसी लेकिन इसके जगह यह डारेक्ली बलड के अंदर अपनी सिक्रेशन को छोड़ देते हैं इसकिन के उपर नहीं करते हैं लेकिन डारेक्ली बलड के अंदर रिलीस करते हैं जैसे कि यहां पर यह तस्वीर में Ilia gland यहां पर यह gland है और यह skin surface है यहां पर किता सबस्किट कि तरफ रिलीज कर रहा है लेकिन रिलीज किस्ता है कर रहा है यह देखिए समझ लिए यह यहां से यह स्कीन के तरफ जा रही है इसी तरह अगर हम देखते हैं एंडोक्राइन ग्लेंड में आप देखेंगे यह एंडोक्राइन ग्लेंड दिखाए गया है ब्लट क्यप्लरीज है इसके इरदगर्द यह है अप यह एक होर्मोंस और सीप्रेट इंटी इसे इस थर्मयान ग्लेंड की दर्क दिखाए लेकिन आंदर ड्क्राईन ग्लेंड धाट comprendể अब वगर जो एंग्स स्यप्राइजिंग प्रिट्ट्प क्या है लिएंग्स डाक्ष उपकर्पटी है ने करी दे यर स्यक्रेटरी प्रोडॉक्ट तो अस तू जो कंग बॉंग स्यर्थ के तूपर इपनी सिक्रेशिंग स्कू सर्फिस के उपर रिलीस कर रहा हुता है इंक्लूड़ दास बैशियस अन मैमरी ग्लैंड जायन देट विर्ट इसकी एक्जेंपल है आप देखाओ पसीन भी सिर्फिस के उपर रहा था लिए स्कीं के उपर जाहिर हो रही होती है तो इस विंद यह लग यह सकते हैं और रकते हैं विद इसमें एक्जेम्पल जिर्के बताई है मैंने आप यहां पर देखिए आप इसकी तस्वीर देखिए जिसके अनल दिखाया गया है कि एक्जोप्राइम ग्लैंड है और इसके अंदर से इसक्रेशन्ग रिलीज हो रही है यहां पर यह सेक्रेटी प्रॉडेक्ट्स रिलीज हो है इसके अंदर ट्यूब दिखाई गई है यह देखिए यह दिखाई गई है एक तरफ पर सबस्क्राइब लेकुंद कहले को सर्फस की तरफ लेके चली जाएगी तो इसमें यह डंख रखते हैं तो एक्ज़ने ग्लेंड दूसरा ने के रीट सिक्रेड ने क्यों दे संतवर कंपर दे सिर्फस कि तरफले जाती हैं यह अब एक्जोप्राएंड ग्लेंड लिल्क एंडोक्राइन ग्राट में डजह 1 आपको डिफ्रेंस का नहीं दौर है रखते क Wikipedia लिए दुन दूरेंस में डख्ट थी लेक्वान करेंज करेंगें नहीं रख तार श्लैंस 8 हुश्टे जाता है च्छला मंधालज प्लेंद को दख लेंडो कोस्ट लेह खत eso दा वर्ड एंडो क्राइब इस ड्राइब फ्रॉम ग्रीक ट्रॉम्स एंडो मिन्स विदन ग्रीक वर्ड से यह निकला है एंडो का क्या मतलब है एंडो मिन्स विदन क्राइब एंडो क्राइब में ग्राइब और से खरेट करिंघ तरह की है यह एंडो क्राइब ग्रेंड ये और Scareसannah suas krit Knights क्यों करेंगे इस जया इंड़क्राइब और कॉर्ध्यकं पर नहीं सर्फ़िसपी्ज करेंगे बॉडी सर्सपर नहीं करेंगे जैसे एक्जोप्राइन करते हैं वैलकि यह डारेक्ली ब्लड के अंदर सिक्रेट कर देते हैं अपनी हर्मोन को अपनी सीक्रेशन को एंड देन क्यारिट थ्रो आउट बोडी वेर इंफ्लोरिशन्स ओन्ली दोस सेल्स डेट है रिसेप्टर साइट्स पोर डेट होर्मोन तो जहां प आप अब्ही एक्जोप्राइण और एंडोक्राइण ग्लेंस देगाएगएग्जोप्राइएट करते हैं य। एक्जोप्राइण के अंदर डक्त मथ्यूत होती है लेकिन अंदर केपलरीज मौझद होती हैं। हर्मोन को बलड के अंदर स्क्रेशन में मदद दरी होती हैं कि ड़क इसके इसके अंदर मुजूद नहीं है बलड के इंदर डारेक्ली शामल हो जाती हैं हर्मोन ताइप सोफ्वेर से यहां पर तश्वीक के वाजिव क्या जैसे कि यह है एक्जोख्राइण ग्लैंड के अंदर दिखाएगे हैं सेक्रेटर प्रोडेक्ट्स रिलीज हो रही हैं एकजोक्राइन सेल्स के जरी और एक डयक्त मौजूत है तिक के डयक्त को इसकिन की तरफ ले जाएगी सीक्रेशन को इसकिन का तरफ लेज जाएगी जब्के दूसरी तरफ दूसरी तरफ अगर हम देखें एंडोक्राइन ग्लेंड के अंदर आप देखोगे एंडोक्राइन सेल्स रिलीज कर रहे हैं हॉर्मॉन्स को और जो कि डारेक्टिव ब्लड वेसल्स के अंदर सिक्रेट होती हैं ब्लड फ्लो के जरीए बॉडी के डिफ्रेंट हिसों तक होते हैं एंडोक्राइन सिस्टम के अंदर केमिकल मैसेंजर की जिनको हम हार्मॉन्स कहते हैं तो केमिकल मैसेंजर क्या चीज़ है अग केमिकल मैसेंजर इस एनिंग कंपाउंड इट सर्फ टू ट्रांस्मिट अ मैसिज जिस तहां नर्विस सिस्टम है नाव इंपल्स एलेक compound that serves to transmit a message message रे जाने का काम करें ट्रांस्मिट करने का काम करी तो chemical messenger में refer to hormone long range chemical messenger and communicate to the adjacent cells chemical messenger जब हम जर्नल डर्म यूज करते हैं chemical messenger की chemical messenger कर रहें हर्मोन तो में रिलीस करते हैं एंडो क्राइन स्टम्स एंडो कर रही होती है hormones का लिकिन अगर chemical messenger गुज सक्टल में इस्टमाल करें तो chemical messenger में वो तुमां के तमां chemical जो है मैं messenger मैसीज्स कर्याई करने वाले compound आ जाते हैं जो के परगाम रसाय का काम कर रहा है बॉडी के अंतर आग केमिकल मेसिंजर में भी रफरेज्ट तू हर्मों फिर वह हॉर्मों भी हो सकता हैं लॉंग रेज केमिकल मेसिंजर भी नियूरो ट्रांस्मीटर्स भी हो सकते हैं अगर हम इन डिफरेंटिट करें तो हा मैसिज कोई भी कंपाउंड जो के मैसिज आप परगाम रसाई का काम करें बॉडी के अंदा उन्हें हम केमिकल मेसिंजर कर रहे हैं और वो केमिकल नेचर भी रख रहे हैं साथ में केमिकल नेचर भी रखते हैं और परगाम रसाई का काम भी कर रहे हैं देन हम उसे कहेंगे क वर्ड केंकल प सब्सक्राइल अर्व नाम मेशच को सब्रकार के कांड़ आट हुमेंज में जाल आज केमिकल मेसेज ईन हर्मोस का वर्ड logr इस्तमाल इंडरीन स्टम को एक मोश्य स्टम को बीवेसी मेसंजर है डेकिन और नर्विस सीटम को जाsil कर रहा है सब्सक्राइब कि नियूरोंज दिल लिए बैस क्टिर्समाँ व्हान को चाहिकर सबस्वाइब नर्वेस सिस्टम का तो न्योरो ट्रांसमिटर जो केमिकल मैसींजर है नर्वेस सिस्टम का हिस्सा रहा है जबके हम दूसरी दर्फ बेसुप्ट करें हामों हमों तो हामोंस डिलीज टू एंडॉपर इंडॉपर Olympics लैंड में एंडॉपरी म्ट Turkish का हिस्टम पर कि देख यह कि बेच्ग्ग एकजूं रही है यह रिलीस कर रही है हैitta लूट में दो नियूरोन का हिस्ट के तो नियूरोन से रिलीज हो रहा है ले फिर स्विवार्ण जमनो कि अधर ब्लेड़ु और प्रोट्वं जाताओ नियूरोन से नीरों से रिलीज हो रही है रिलीस हैंज तक यह बंदक करेंगे हम एंड़ोंस की स्तुटी कर रहे हैं तो हम में चैनल आटि सिस्टम की उसान ही तोर्य। यह रिवाइन थे धीनतों की सिस्टम पुछ होती है इन्ड्र्कौरायन ग्लेंट बाडिये में दोगन के जरीए इन के सीक्रेशान ऋहर्मोन तरह किस तरह दूसरे और सबस्क्राइब पहुँचते हैं ये बल्लीज करते हैं मुकर फिस्टा तक वहां जाती है बोडी जहां पर बीज़ुरत होती है वहाँ हम मुरुन के सब्सक्राइब और जो आइन हो कि यह इंट और इसाहिं आमल करने लगती हैं हॉर्मों्स आदे मैसेंजर रिस्पॉंसिबल वो और ठीनेशं यह एक्साइटी सेंट्री तो तो अमोशन से क्योंकि ब्लड में शामिलों कर देखें वो फिल्प चगाओं तक पहुंचाती है बोडी के वहाँ जाके अपने परफॉर्मस दे रही होती है जैसे की तस्वीर में दिखाया गया है कि यह हुमन पैंक्रियास है हुमन पैंक्रिया के जरीए ब्लड में जाएंगे और बिटर सेल्स यहां पर मौझूद हैं यह इंसुलीन सेल्स एक्ट कर रही है ग्लुकोस को जाकर कंट्रोल कर रही है बोडी के अंदर हार्मोन्स आर्ण केमिकल मेसेंजर डेटार सेक्रेटी डारेक्ली इंटू दा ब्लड हार्मोन ऐसे केम क्रिक्शन करों करना रहता है कीमिकल मेसेंजर को दो तरहां से क्लासिफाइड कर सकता हैं केमिकल हमोन के जरीए या लोकल हार्मोन कि ज़ 청ण कहां है। ऑई इसी हर्मोन ze सबस्क्राइब होती है हम केमिकल हार्मोन कहते हैं क्लार्मान से दीशू हम thermals करते हैं यां जो पहलेद शेलों के रिलीज कर रहें हुआ है हिसे थुआ препिर यिजयेश और हर्मों रिसप्रs or भाफ पर जाकर ज्वाइन हो जाएंगी ए उसके बाद यहां पर रिसेप्टर्स बने में और जोइन और अपना वर्ट पर फॉर्म करेंगी इसी तरह अगर हम देखें अंदर तम कह सकते हैं कि हार्मॉन्स ब्लड के अंदर रिलीज होती हैं वह ब्लड उने डिफेरंट सेल्स तक लेके जाता है टार्गेटिट सेल्स था और उन सेल्स पर पहुंचकर उन सेल्स क्छ खास रिसेप्टरों होते हैं जहां पर जाकर हॉर्मोंज एक्ट करती हैं नके साथ फंक्शन पर्फॉर्म कर रही होती है एंडिक्राइन शिस्टम कियाकर हम की पॉइंट्स लें आज के लैचर के किया important points हमने study किये हैं इसके अंदर से क्या एहम बाते हैं जो हमें डाइशनी चाहिए हमेशा तो एंडिक्राइन सिस्टम हमें hormone सबसे important चीज़ है hormones जो के endocrine brain से release हो रहे हैं income chemical messengers भी कहते हैं hormones chemical messengers secreted into the blood steam stimulant response in other tissues and organs ऐसे chemical messengers डारेक्ली blood steam में release हो रहे होते है अब अकल फिसम के functions perform कर रहे होते हैं regulate कर रहे होते हैं हमारी body के activities को targeted cells क्या है क्योंकि hormones release होते हैं blood में blood उने targeted cell तक लेके जाता है जहां पर उनने अपना work perform करना होता targeted cells वो cells हैं जहां पर hormones के receptors भी मुझद होते हैं उन receptors पर अमल करके अपना work perform करती हैं तो हम यह कह सकते हैं targeted cells have receptors for hormones ऐसे cells जिनके उपर hormones के receptors हैं ताकि वो काम कर सके endocrine gland क्या चीज़ है endocrine gland भी important point हमने इस डिसकस किया है आज क्रेक्चर में endocrine glands produce hormones किसली इंपॉर्टन है कि हो hormones को produce कर रहे है endocrine system क्या है endocrine system क्या है includes hormones producing cells in organs such as brain, heart and small intestine endocrine system हम इसा system है जिसके अंदर हम endocrine glands की study करते हैं कि उनकी secretions की study करते हैं तो उसको endocrine system कहते हैं अमिर करते हूं आपको आज का लेट्चर जो है समझ में आया होगा कि पॉइंट में आपको बता दी है endocrineology क्या होती है हमने अज study क्या endocrine system क्या है hormones क्या होते हैं endocrine glands क्याइब्स कि ताइप्स जैसे endocrine glands कि ताइप जैसे endocrine glands and endocrine glands हम देशे जाइड के अमिर को तुइंट में आपको आपको समझ में आया होगा आपना खेल रखे हैं अपनी फैमिरी के खेल रखें लगलापिस